नमस्कार दोस्तों, राधे, राधे, हरे कृष्णा, चीकोज रेस्पीज में एक बार फिर से आज आज आपका स्वागत है, तो आज जो आपको वीडियो मिलेगी ये होगी चंदर ग्रहन पर, क्यूंकि आप सभी के कमेंट्स भी आरे थे कि मैं पांस तारिक को चंदर ग्रहन उस पर ठाकूर जी की सेवा कैसे करनी है, सुब तक काल का क्या होगा, और जब चंदर ग्रहन लगेगा हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, तो मैंने सोचा क्यों ना चलो, पहले मैं ये वीडियो नहीं बना रही थी, पर मैंने सोचा चलो क्यों ना ये वीडि तो चलिए बताती हूं कि जो पांच जून को चंद्र ग्रहन है उस पर आपको ठापुजी की सेवा कैसे करनी है पूजा कैसे करनी है और जो ग्रहन के दोरान जो दान्वान दिया जाता है वो करना भी है या नहीं करना तो चलिए शुरू करते हैं सब्सक्राइब करें चीको रैस्पीज को और बैल आइकन को टैप करें मेरी हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो चलिए बात करते हैं चंद्र ग्रहन की तो जो भी ग्रहन होते हैं चंद्र ग्रहन होता है या सूर्य ग्रहन होता है तो अगर वैग्यानिकों की दृष्टी से देखा जाए तो सूर्य ग्रहन हो या चंद्र ग्रहन ये एक खगोलिया घटना है तो उनकी द्रिष्टी से तो जब सूर्य और चंदर्मा के बीच पृत्वी आ जाती है तो चंदर ग्रहन हो गया और जब सूर्य और पृत्वी के बीच चंदर्मा आ गया तो ये हो गया सूर्य ग्रहन लेकिन अगर जोतिष्ट की द्रिष्टी से देखा जाए या धार्मिक द्रिष्टी से देखा जाए तो इसके बहुत माइने है यह बहुत महत्व रखते हैं क्योंकि यह हमारी राश्यों पर भी बहुत पर भाव डालते हैं और यह जो हमारे जोतिश है वो ग्रहन के जरिये ही गनना करके वो यह बता देते हैं कि इस ग्रहन का किन-किन राश्यों पर क्या असर होगा या हमारे देश पर क्या असर होगा जलवायू पर क्या असर होगा य इन इन राश्कियों के लिए ये ग्रहन फाइदेमंद है या हमारे देश के लिए ये जो ग्रहन है ये अच्छे के लिए आया है ये बुरे के लिए आया है तो ये हम सुनते ही आया है तो जो पांच जून को जो ग्रहन पढ़ रहा है ये एक उपछाया ग्रहन है तो इसका तो सबसे पहले तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि इस ग्रहन में आपको क्या-क्या सावधानिया बरतनी है और क्या-क्या सावधानिया नहीं बरतनी और उप्छाया चंदर ग्रहन होने के कारण जो चंदरमा है उसके अकार में भी किसी तरह का कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलता इसमें रात को चंदरमा की एक धुंदली से आपको तस्वीर नजर आएगी जो अभी आप जो चंदर ग्रहन देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि जो चंदर माह है वो एक धुंदला सा नजर आया है तो जो उपचाया चंदर ग्रहन है वो बहुत ज़्यादा परभावशाली भी नहीं माना जाता है यानि कि ये परभावशाली है ही नहीं इसे आप एशिया, यॉरप, अस्ट्रेलिया, अफ्रीका में भी लोग इसको देख पाएंगे आप इसे नंगी आँखों से भी देख सकते हैं पूरे ग्रहन के दोरान चांद आपको कहीं से भी कटा हुआ नहीं दिखेगा इसलिए आप इस अनोखे चंदर ग्रहन को नंगी आँखों से देखेंगे तो आपका जो अनुभव होगा वो बहुत ही अच्छा होगा जो चंदर ग्रहन है वो 5 और 6 जून की आदी रात में लगेगा इसकी जो कुल अबधी होगी 3 घंटे 18 मिनट की होगी ये 5 तारिख की रात को 11 बज कर 16 मिनट से लेकर 12 बज कर 55 मिनट तक होगा और 6 तारिख को रात के 2 बज कर 34 मिनट कर इसका समापन हो जाएगा तो इस दोरान जो गरभवती महिलाए है यानि कि जो प्रेंगनेंट लेडी है उन्हें किसी भी तरीके से घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ग्रहन है मानने नहीं है इसका सुतक काल भी मानने नहीं है ये उप्छाया ग्रहन है तो इसका आपके ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा तो कईयों को टेंशन हो रही थी कि मैं कैसे करेंगे रात को क्या खाएं, क्या ना खाएं, क्या पीएं, क्या ना पीएं तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आप सो भी सकते हैं, आराम से खा पी सकते हैं जो भी आपका खाने का मन हो और रही बार ठाकुर जी की पूजा तो ठाकुर जी की पूजा भी आप नॉर्मल दिनों में जैसे आप करते हैं वैसे ही आपको उनकी पूजा करनी होगी तो जब आप मंदिर खोलेंगे यानि कि मंदिर का परदा या मंदिर का दरवाजा खोलेंगे तो गंगा जल से छीटे जरूर मार दे और जिन लोगों ने वरत किया है सत्ते नरायन का या पूर्णिमा का वरत किया है तो वो चंद्रमा को जल भी दे सकते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं, जैसे जिनों ने वरत किया है, पुर्निमा का या सत्ता नरायन वरत किया है, तो आप चावल की खीर बना लें और जब चंदरमा को जल देंगे, तो उस खीर को आप चंदरमा के सामने जरूर लेके जाएं, तो जो वो आपके लिए बहुत ही धादेमंध होगा, क्योंकि जो आपका चंद्रमाग्रह है, वो भी मजबूत हो जाएगा, तो इस चंद्र ग्रहन के दोरान कुछ भी खा पी सकते हैं, इसमें आपको किसी भी करीके की कोई रौकटोक नहीं है, धर्म से जुड़े जानकारों का ये भी कहना है, कि इस दुरान सिर्फ बच्चों, बुजर्गों और जो बिमार व्यक्ति होते हैं, उन्हें भर से बाहर निकलने की मना ही होती है, लेकिन आप इस ग्रहन के दोरान कहीं भी आ जा सकते हैं, तो इस दोरान आप शाम की जैसे पूजा आरती करते हैं, जैसे हमेशा करते हैं, वैसे ही आपको करन गरनले सो है नहीं वह थो एक अच्छा ही है तो आप Pूजा पाठ जिरूर करें , जारूर कोई माला या मंत्र का जाप आप करना चाहते हैं , विश्नुसहेस्ट्र-नाम पाठ आप कर सकते हैं , ओम नमे भगवत वासुदेवा开धी या ओम नमो नाराय Nā मैं मंतर का जाप भी कर सकते हैं, एक माला करें, माला आप कर सकते हैं, भगवत गीता पड़ सकते हैं, भागवत का पाठ भी कर सकते हैं, क्योंकि इस ग्रहन के दोरान आप माला फेड़ सकते हैं, मैं फिर से आपको बता रहे हूं कि माला को छूना वरजित नहीं है, तो यह थी को लाइक करें, शेर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल पूलना भूलें, हमेशा की तरह अपने सुजाव देते रहें, आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं, धन्यावाद, अरे कृष्णा